मित्रों, कोई भी मानसिक समस्या का कारण physiological होता है या psychological होता है, ये हमें समझने की ज़रूरत है। फिजियोलॉजिक का मतलब है कि कोई केमिकल इनबैलेंसिंग हो गई है बॉडी में, कोई बॉडी का जो physiological पार्ट है, कोई ऑर्गन है, या फिर हमारे ब्रेन के अंदर कोई हवा भर गई है, न्यूरॉन्स वीक हो गए हैं, ये सारे physiological कॉज में कैटेगराइज हो सकते हैं। psychological कॉज में कोई थॉट का इशू है, कोई बिलीफ का इशू है, कोई परसेप्शन का इशू है, या फिर आपको कोई चीज़ जैसे समझनी चाहिए वैसे नहीं समझ रहे हो, इस तरह के कॉज को साइकोलॉजी की कैटेगरी में रखा जाता है। तो कोई भी मानसिक समस्या जैसे एंजाइटी, डिप्रेशन, स्ट्रेस, ये कैसे होते हैं physiological और psychological? दोस्तों, जो 80% टाइम्स कोई भी मानसिक समस्या का कारण जो होता है वो psychological ही होता है। 10 से 20% ऐसे बार कभी-कभी होता है कि हम कोई केमिकली इफ़ेक्ट हमारी बॉडी में क्रिएट हो जाए, हमारा खाना वगैरह कुछ सही ना हो, जैसे कोई जंक फूड खा लें, एक्सेसिव अल्कोहल हो, कोई मैरिजुआना या फिर ऐसे psychological ड्रग जो न्यूरोटिक ड्रग्स होता है वो आपने ले लिया, तो उस वजह से आपकी बॉडी की जो साइकोलॉजी होती है वो इम्पेयर होती है। लेकिन 80% टाइम्स इनका जो मूल कॉज होता है वो आपके बिलीफ, परसेप्शन, थॉट, इसी पे ही डिपेंड करता है।